प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से सभी किसानों को साल में छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं। साल में दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तें किसानों को दिया जाता है। पीएम किसान पोर्टल को अपडेट किया गया है। पीएम किसान पोर्टल को काफ़ी सिक्योर बनाया जा रहा है। पहले बेनिफिशियरी स्टेटस को काफ़ी आसान तरीकों से सभी किसानों का स्टेटस चेक कर सकते थे। पहले कोई भी थर्ड पार्टी पर्सन किसानों की डिटेल को देख सकता था। इसमें किसानों को डेटा मिसयूज होने का खतरा बढ़ गया था। किसानों को डेटा मिसयूज ना हो, इसलिए अब रजिस्टर नंबर के माध्यम से या तो मोबाइल नंबर के माध्यम से ही आप लोग स्टेटस चेक कर सकते हैं।
रजिस्टर्ड नंबर या तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आने के बाद आप लोग फिल करेंगे, उसके बाद ही आप लोग किसानों का स्टेटस चेक कर पाएंगे। इसके अलावा आप लोग किसानों का स्टेटस नहीं देख सकते हैं। मित्रों, इस वीडियो में आप लोग को हम बताएंगे रजिस्टर नंबर को कैसे आप लोग निकाल सकते हैं, सेकंड हेल्प डेस्क को आप लोग नए तरीकों से कैसे यूज़ कर सकते हैं, थर्ड बेनिफिट स्टेटस को कैसे आप लोग देख सकते हैं और कैप्चा का प्रॉब्लम को कैसे आप लोग सोल्व कर सकते हैं। इन्हीं सारे सवालों के साथ इस वीडियो की शुरुआत करते हैं।
सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को हम बताएंगे रजिस्टर नंबर को कैसे आप लोग निकाल सकते हैं। इसके लिए आप लोग को यहाँ पर गूगल सर्च करना होगा। यहाँ पर आप लोग टाइप करेंगे पीएम किसान, उसके बाद आप लोग के सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगी। आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आप लोग को यहाँ पर फार्मर कॉर्नर में ऑप्शन मिल जाएगा बेनिफिशियरी स्टेटस, आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर बेनिफिशियरी स्टेटस देखने का नया तरीका मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग रजिस्टर नंबर के माध्यम से और मोबाइल नंबर के माध्यम से स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप लोगों ने यहाँ पर जो भी सिलेक्ट किया होगा आप लोग को यहाँ पर एंटर वैल्यू में आप लोग को एंटर करना होगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर दिया गया कैप्चा आप लोग को यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पर गेट मोबाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उससे पहले आप लोग को यहाँ पर हम बताना चाहेंगे इससे आप लोग रजिस्टर नंबर को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाता है नाउ योर रजिस्टर नंबर, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर करना है। यहाँ पर दिया गया कैप्चा आप लोग को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन मित्रों, आप लोग को यहाँ पर दिया गया कैप्चा आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे। हर बार आप लोग को ऐसा लिखाएगा एंटर वैलिड कैप्चा। तो मित्रों, आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, आप लोग को इस कैप्चा को दबा के रखना है। उसके बाद आप लोग के सामने यहाँ पर मेनू ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा न्यू ओपन टैब, आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है। आप लोग के सामने यहाँ पर दूसरा टैब ओपन हो जाएगा। आप लोग को यहाँ पर दूसरा कैप्चा कोड दिखा दिया जाता है। यही कैप्चा को आप लोग को नोट डाउन कर लेना है या तो आप लोग कॉपी कर लेंगे।
उसके बाद आप लोग को यहाँ से बैक करना है। वो कैप्चा आप लोगों ने नोट डाउन किया होगा, वो आप लोग को यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी चार डिजिट की भेजी जाती है। ओटीपी आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद गेट डिटेल पे क्लिक करेंगे। मित्रों यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन आ रहा है। मित्रों अभी इस सर्विस को हाल ही में लॉन्च किया गया है, इसलिए ठीक से वर्क नहीं कर रहा है। इसलिए मित्रों अगर आप लोग को भी इस तरह से प्रॉब्लम आता होगा तो यहाँ पर आप लोग दोबारा ट्राई कर सकते हैं। मित्रों एक दिन पहले यहाँ पर ओटीपी सेंड नहीं किया जा रहा था, लेकिन अभी यहाँ पर ओटीपी सेंड किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर रजिस्टर नंबर को शो नहीं किया जा रहा है। रजिस्टर नंबर को खोजने के लिए हमारे पास दूसरा एक तरीका है, इसके लिए हमें गूगल सर्च करना होगा। यहाँ पर हम टाइप करेंगे किसान सुविधा। उसके बाद हमारे सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगी, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद किसान सुविधा की ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगी। उसके बाद हमें यहाँ पर पीएम किसान का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर now beneficiary and payment status पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट आईडी टाइप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर Aadhaar card number, account number और मोबाइल नंबर दिया जाता है। यहाँ से हम सिलेक्ट कोई भी एक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो भी आप लोगों ने सिलेक्ट किया होगा एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर गेट एक्टिव इंस्टॉलमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉलमेंट सिलेक्ट करने की लिस्ट आ जाएगी, यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर किसान की डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आप लोग को रजिस्टर नंबर शो किया जाता है। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पर रजिस्टर नंबर को निकाल सकते हैं। पीएम किसान पोर्टल पर बेनिफिशियरी स्टेटस चेक करने के लिए आप लोग को दोबारा होम पेज पे आना है। उसके बाद आप लोग को बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा रजिस्टर नंबर या तो मोबाइल नंबर आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो भी आप लोगों ने सिलेक्ट किया होगा यहाँ पर आप लोग एंटर करेंगे। यहाँ पर दिया गया कैप्चा आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करेंगे। मित्रों ये अभी ऑप्शन यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है, क्योंकि मित्रों इस ऑप्शन को अभी हाल ही में अपडेट किया गया है, इसलिए यहाँ पर ठीक से वर्क नहीं कर रहा है। जब ये ठीक से वर्क करेगा तो यहाँ से आप लोग बेनिफिट स्टेटस को चेक कर सकते हैं। यदि आप लोग बेनिफिट स्टेटस को देखना चाहते होंगे तो अभी आप लोग को हमने किसान सुविधा पोर्टल के माध्यम से बेनिफिशियरी स्टेटस को कैसे देखा जाता है उसके माध्यम से आप लोग बेनिफिशियरी स्टेटस को देख सकते हैं। अभी यहाँ पर हम बात करें कैसे आप लोग हेल्प डेस्क को यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर होम पेज पे आएंगे, फार्मर कॉर्नर पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर हमें हेल्प डेस्क का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्वेरी रजिस्टर करने का ऑप्शन मिल जाता है। क्वेरी स्टेटस जानने के लिए यहाँ पर सेकंड ऑप्शन मिल जाता है। क्वेरी रजिस्टर करने के लिए आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर रजिस्टर नंबर या तो मोबाइल नंबर के माध्यम से क्वेरी को रजिस्टर करना होता है। तो यहाँ पर आप लोगों ने जो भी सिलेक्ट किया होगा यहाँ पर आप लोग एंटर करेंगे। उसके बाद ये कैप्चा आप लोग को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करना है। यदि आप लोगों ने यहाँ पर क्वेरी रजिस्टर की होगी उसका स्टेटस जानने के लिए आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर क्वेरी आईडी यहाँ पर एंटर करना है, या तो आप लोग मोबाइल नंबर भी एंटर कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर कैप्चा फिल करना होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पर क्वेरी को रजिस्टर कर सकते हैं और यहाँ से आप लोग क्वेरी स्टेटस को चेक कर सकते हैं। मित्रों अभी ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए यहाँ पर आप लोग को पूरा मैटर नहीं समझा पाऊंगा। लेकिन मित्रों जब भी ये वर्क करेगा तो यहाँ से आप लोग इस तरह से क्वेरी को रजिस्टर कर सकते हैं और क्वेरी स्टेटस को यहाँ से आप लोग आसानी से जान सकते हैं। मित्रों हमने चारों सवाल को अच्छी तरह से इस वीडियो में हमने कवर कर लिया है। उम्मीद करता हूँ जो भी जानकारी आप लोग को हमने इस वीडियो में बताई है आप लोग को बहुत पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ। मन में अगर किसी भी तरह का सवाल या कन्फ्यूजन या सुझाव होगा आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि मित्रों आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दीजिए ताकि हमारे ओर से अपलोड की जाने वाले वीडियो आप तक पहले पहुंच पाए।